तो यार देखो, अगर आप लोगों को एकदम रेड नंबर headshot मारना है तो आप लोग एकदम सही वीडियो पर कूद कर आए हो, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कुछ ऐसी सीक्रेट ट्रिक्स बताने वाला हूँ जो आप लोगों ने इससे पहले यूट्यूब पर देखना तो दूर की बात है, कहीं पर सुनी भी नहीं होंगी। और इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग बोलोगे काश काश ये वीडियो हमें पहले मिल गया होता, क्योंकि इस वीडियो के बाद आप लोग इतने headshot मारोगे, इतने headshot मारोगे,
किसी ने सोची ना होगी।
इसीलिए इस वीडियो को हल्का से भी स्किप मत करना, वरना बॉडी शॉट से ही किल करते रह जाओगे। और हाँ यार, मैं तो आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करके एक वीडियो बना के लाता हूँ, लेकिन यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते।
बेटे कौन है तू?
मैं नहीं बता रहा, मैं यहीं पे वीडियो को खत्म कर रहा हूँ,
You're never gonna make it, you're not good enough.
बता रहा हूँ बता रहा हूँ। लेकिन देखो आप लोगों का भी फर्ज बनता है ना चैनल को सब्सक्राइब करने का। अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे तो कौन करेगा? अब मैं थोड़ी अपने चैनल को बार बार सब्सक्राइब करते रहूंगा। अब देखो एकदम परफेक्ट रेड नंबर headshot मारने के लिए आप लोगों को सबसे पहले अपने गेम में दो सेटिंग में चेंजेस करनी है। फर्स्ट है सेंसिटिविटी, क्योंकि देखो सेंसिटिविटी अगर गलत होगी तो आप लोगों की गोलियां सर के ऊपर भी जाएंगी और ज्यादातर गोलियां बॉडी पर भी लग जाएंगी। क्योंकि अगर आप लोग जिस रोड पे चल रहे हो, अगर उस रोड पे बहुत सारा तेल गिरा होगा तो आप लोग उस रोड पे सही से नहीं चल पाओगे, और अगर उस रोड पे काफी बड़े बड़े पत्थर होंगे तो उस पर चलोगे तो पैरों में चोट भी आ सकती है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप लोगों की सेंसिटिविटी गलत होगी तो आप लोग free fire में headshot छोड़ो, आप लोग कैंडी क्रश डाउनलोड कर लो। तो मैं बता दूं कि आप लोगों को सही सेंसिटिविटी क्या रखनी है। आप लोगों को अपनी जनरल सेंसिटिविटी को 97 से 100 के बीच में ही रखना है और रेड डॉट की सेंसिटिविटी को हमेशा 99 रखना है। याद रखना 99 बोल रहा हूँ, 100 नहीं बोल रहा। अब बात करते हैं अपनी सेकंड चीज की, जो कि है फायर बटन, जिसको आप लोग आग बटन भी बोल सकते हो, क्योंकि इसमें कभी कभी आग भी निकलती है। अब देखो free fire की इस दुनिया में मात्र कुछ ही लोगों का फायर बटन सही साइज के साथ सही जगह पे रखा हुआ है, और उन लोगों में आता कौन कौन है, एक क्लासिक free fire हो गया, एक पागल एम हो गया और एक WhitePro Gaming को ले लो।
कुछ भी।
अब देखो मैंने चिल्ला चिल्ला कर कितनी बार बोला हुआ है कि अपने फायर बटन को थोड़ा नीचे रखा करो, नीचे रखा करो, लेकिन पता नहीं कहां आसमान पे चढ़ा कर रखते हैं अपने फायर बटन को। नहीं नहीं, एक काम करो, इसको इतना ऊपर रखा ही हुआ है तो इसको वहीं से वहीं चांद पे भी घुमा के ले आओ। तो कहने का मतलब ये है कि आप लोगों को अपने फायर बटन को थोड़ा सा नीचे रखना चाहिए अपनी कस्टम एचओडी में। अब बात कर लेते हैं अपने साइज की, तो अभी भी काफी लोग ऐसे होंगे जो अपने फायर बटन का साइज हंड्रेड रखते हैं। अरे मेरे भाई, ये कोई headshot रेट थोड़ी है जो ज्यादा होना जरूरी है, और हंड्रेड साइज पता नहीं क्या सोच के रखते हैं भाई, ये मंगल ग्रह से थोड़ा बहुत ही छोटा लग रहा है मुझे। तो देखो आप लोगों को अपने फायर बटन के साइज को 40 से 50 के बीच के अंदर कर लेना है और थोड़ा सा नीचे कर लेना है। ये एकदम परफेक्ट साइज है फायर बटन का। अब बात कर लेते हैं कुछ headshot ट्रिक्स की, जिससे आप लोगों का बहुत ज्यादा भला होने वाला है। अब देखो ये जो स्टैंड फायर ट्रिक है, अगर मैं आप लोगों को इसका भी एक एग्जांपल दूंगा तो आप लोगों को सही से समझ आएगा। तो आप लोगों ने एक दूसरे को बॉल मारने वाला गेम तो खेला ही होगा, तो उसमें आप लोग क्या करते हो, पहले आप लोग भागते हो बॉल लेकर अपने दोस्त के पीछे, फिर आप लोग अचानक से एक जगह पर खड़े होते हो और पूरी जान लगाकर उसको बॉल मार देते हो। वो बात अलग है कि बॉल मारने के बाद उसके नील जरूर पड़ेगा, लेकिन अगर भागते हुए मारने की कोशिश करोगे तो उसको बॉल लगेगी ही नहीं। तो देखो ये free fire है, इसमें नील वील तो कुछ नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें नील की जगह लाल headshot पड़ता है। तो इसीलिए आप लोगों को एकदम रेड नंबर headshot मारने के लिए आप लोगों को स्टैंड फायर का यूज करना है, क्योंकि अगर आप लोग एक ही जगह पर खड़े होकर फायर करोगे तो आपका एम आराम से हेड पर जाएगा, लेकिन अगर जॉयस्टिक को मूव करते करते फायर करोगे तो आप लोगों का एम भी जॉयस्टिक के साथ साथ मूव होगा। आप लोग बस ऐसा मान लो कि वो जो जॉयस्टिक वाला बटन है वो जॉयस्टिक वाला नहीं, वो एम वाला बटन है। मतलब जॉयस्टिक को मूव करना मतलब अपने एम को डिस्टर्ब करना।
अब देखो, आप लोगों को तो पता ही है कि अगर आप लोगों की गन फायर करते समय थोड़ी सी भी रिकॉइल हो जाती है तो आप लोगों के रेड नंबर हेडशॉट को व्हाइट नंबर बॉडी शॉट में बदलते हुए देर नहीं लगती। तो मैं बताता हूँ आप लोगों को क्या करना है। अब देखो, वैसे तो सीएस रैंक में या फिर कस्टम में आप लोगों को गन में अटैचमेंट साथ में मिलती है, लेकिन बीआर रैंक में हमें ये अटैचमेंट ढूंढनी पड़ती है। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोग सीएस रैंक में तो बड़े आराम से हेडशॉट मार लेते होगे, लेकिन बीआर रैंक में हेडशॉट ही नहीं लगता। तो उसका साफ़ साफ़ रीजन है गन की अटैचमेंट। अटैचमेंट भी तीन चार होती है, जैसे कि मजल, फोर ग्रिप, स्टॉक और मैगजीन। तो देखो, जैसे आप लोग खाना खाए बिना नहीं रह सकते, वैसे ही free fire की गने वो बिना अटैचमेंट के सही से काम नहीं करती। तो इसीलिए आप लोगों को हमेशा चेक करते रहना है कि आप लोगों की सारी अटैचमेंट लेवल थ्री की लगी हुई है कि नहीं लगी हुई। अब देखो, अगर आप लोग रिकॉइल कंट्रोल करने वाले कैरेक्टर का यूज़ करोगे तो आप लोगों के लिए ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि अटैचमेंट को तो ढूंढना पड़ेगा, लेकिन कैरेक्टर को तो आप लोग लॉबी में से ही अटैच करके ले आ सकते हो। और अटैचमेंट तो आप लोगों के मरने के बाद आप लोगों से कोई छीन भी सकता है, लेकिन कैरेक्टर तो आप लोगों के मरने के बाद भी कोई नहीं छीन सकता, मतलब ज़िंदगी के साथ भी और ज़िंदगी के बाद भी। और इस कैरेक्टर का नाम है एल आई सी, ओ सॉरी दशा। और दशा की एबिलिटी ये है कि आप लोगों की डायरेक्ट गन का रिकॉइल टेन परसेंट कम कर देती है। अब देखो, ये वाली जो ट्रिक है ये तो बहुत ही ज्यादा ओपी है और काफी सारे प्रो प्लेयर इस ट्रिक को यूज करते हैं। तो देखो, जब भी आप लोग फायर करते हो तो आप लोगों को कभी भी सारी की सारी गोलियाँ एक बार में फायर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर एक बार में सारी गोलियाँ फायर करोगे तो गोलियाँ रिकॉइल हो जाएँगी। तो इसीलिए आप लोगों को हमेशा दस से बारह गोलियाँ ही एक बार में फायर करनी है, और अगर दस से बारह गोलियाँ में बंदा नहीं मरा तो आप लोगों को दोबारा रिलोड करके फायर करनी है। और दस से बारह गोली में हेडशॉट मारने के लिए आप लोगों को शुरुआत की तीन से चार गोलियाँ एनिमी को लगने देनी है। उसके बाद आप लोगों को ऊपर की साइड ड्रैग करना है और इससे आप लोगों की गोलियाँ कम रिकॉइल होंगी और हेडशॉट लगने के चांसेस बढ़ जाएँगे। अब बात करते हैं अपनी लास्ट ट्रिक की, जो कि है स्कोप ड्रैग। अब देखो, नाम से तो ये लग रहा है कि आप लोगों को स्कोप ओपन करना है फिर ड्रैग करना है, लेकिन नहीं, आप लोगों को इसमें स्कोप की मदद से ड्रैग करना है। वो देखो कैसे, आप लोगों को पहले अपने स्कोप को एक बार ऑन ऑफ करना है और इससे क्या होगा कि जहाँ पर भी आपका एनिमी होगा ऑटोमेटिकली आपका एम आपके एनिमी के चेस्ट के पास आ जाएगा और फिर उसके बाद आप लोगों को ड्रैग कर देना है। तो देखो, इस चीज को अभी काफी कम लोग यूज करते हैं, तो आप लोग अगर अभी से इस चीज को सीख जाओगे तो ज्यादा अच्छा होगा। अब देखो, मेरा काम था कि आप लोगों को ट्रिक बताना, अब आप लोगों का काम है कि चैनल को सब्सक्राइब करना और किसी भी एक दोस्त के साथ इस वीडियो को जरूर से शेयर कर देना। और अगर आप लोग मेरे से बात करना चाहते हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना। और हाँ, ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना कि मैं आप लोगों को रिप्लाई नहीं करूँगा। ऐसा मैं पहले करता था कि मैं पहले रिप्लाई नहीं करता था, अब तो मैं डायरेक्ट ब्लॉक ही कर देता हूँ। ठीक है, फिर मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में किसी पुराने ओ सॉरी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time.